नमस्कार दोस्तों, अगर आप क्रिमिनल लॉ के अंदर प्रैक्टिस करते हैं तो आपके लिए article 20 of the constitution of India एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है। और आज हम आर्टिकल 20 के अंदर पढ़ेंगे आर्टिकल 20 क्लॉज 2, जो कि बात करता है double jeopardy की। double jeopardy को अगर हम सिंपल लैंग्वेज में समझें तो हम कह सकते हैं कि एक व्यक्ति को एक अपराध के लिए एक से ज़्यादा बार ना ही प्रोसिक्यूट किया सकता है और ना ही सजा दी जा सकती है। double jeopardy को समझने के लिए आप सेक्शन 300 सबसेक्शन 1 सीआरपीसी का भी रेफर कर सकते हैं, जो कि बात करता है पर्सन वंस कन्विक्टेड और acquitted not to be tried for same offence. आइए एक बार पहले आर्टिकल 20 क्लॉज 2 पढ़ते हैं। No person shall be prosecuted and punished for the same offence more than once. अब हम रीड करेंगे सेक्शन 300 सबसेक्शन 1 सीआरपीसी, जो कि बात करता है a person who has been tried by a court of competent jurisdiction for an offence and convicted or acquitted of such offence shall, while such conviction or acquittal remain in force, not be liable to be tried again for the same offence nor on the same facts for any other offence for which a different charge from the one made against him might have been made under subsection 1 of section 221 or for which he might have been convicted under subsection 2 thereof. देखिए, इस पर्टिकुलर सेक्शन का जो ऑब्जेक्टिव है और जो पर्टिकुलर आर्टिकल का जो ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि मींस एक व्यक्ति को एक गलती के लिए दो बार सज़ा नहीं मिलनी चाहिए, पर उसके लिए कुछ कंडीशंस हैं कि double jeopardy किन केसेस के अंदर लगेगा और किन केसेस के अंदर नहीं लगेगा। आइए समझते हैं इन कंडीशंस को। देखिए, पहली कंडीशन जो है वो ये है कि जो मैटर है वो एक कॉम्पिटेंट court के द्वारा डिसाइड होना चाहिए, यानी कि उस court की जुडिक्शन होनी चाहिए उस केस के अंदर कॉग्निजेंस लेने की और उसको डिसाइड करने की। और दूसरी जो कंडीशन है वो ये है कि जो accused है उसका या तो acquittal हुआ होना चाहिए या तो वो कन्विक्ट हुआ होना चाहिए। पर ध्यान रहे कि double jeopardy के जो प्रिंसिपल है वो एक्चुअली जो कॉन्टिन्यूइंग ऑफेंस होते हैं उनके ऊपर एप्लीकेबल नहीं है। फॉर एग्जांपल ले लेते हैं कि एक जो accused है उसको ग्रेवियस हर्ट के अंदर ट्राई किया गया और उसको कन्विक्ट किया गया, पर उसके बाद जो इंजर्ड पर्सन था वो एक्चुअली एक्सपायर हो जाता है, तो उस केस के अंदर जो है इस accused पर्सन के खिलाफ कल्पेबल होमोसाइड का भी केस चल सकता है। इसका रीज़न ये है क्योंकि पहले जो इस व्यक्ति को कन्विक्ट किया गया था वो ग्रेवियस हर्ट के लिए कन्विक्ट किया गया था, पर अब जो कन्विक्ट इसको किया जाएगा या फिर इसके खिलाफ जो केस चला जाएगा वो कल्पेबल होमोसाइड का चला जाएगा, क्योंकि अब जो ऑफेंस है उसका नेचर बदल गया है।
जिस तरह सेक्शन 307 आईपीसी अगर किसी के ऊपर लगता है, यानी कि अटैम्प्ट टू मर्डर लगता है, और उसके बाद जिस व्यक्ति को इंजरी हुई है अगर वो व्यक्ति मर जाता है तो 307 के साथ 302 ऐड हो जाता है। इसी तरह यहाँ पर भी एक जो व्यक्ति है जिसने ग्रीवियस हर्ट किया था किसी को, अब वो व्यक्ति क्योंकि नहीं रहा तो वो फिर कल्पेबल होमोसाइड के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, क्योंकि अब इस केस के अंदर जो ऑफेंस है वो सेम नहीं है। यानी कि आर्टिकल 20 क्लॉज 2 और सेक्शन 300 जो बात करता है वो ये कहता है कि सेम ऑफेंस के लिए, यानी कि अगर एक व्यक्ति ने एक ऑफेंस किया है तो उस सेम ऑफेंस के लिए एक व्यक्ति को दो बार पनिश नहीं किया जा सकता, ना ही उसके खिलाफ केस चलाया जा सकता है। पर जिस मोमेंट ये जो ऑफेंस है सेम ऑफेंस की कैटेगरी से बाहर आ जाता है, यानी कि जो ऑफेंस है उसका नेचर बदल जाता है या फिर दूसरा ऑफेंस हो जाता है, तो उस केस के अंदर फिर double jeopardy का जो आप बेनिफिट नहीं ले सकते हैं। तो दोस्तों मुझे लगता है कि double jeopardy का जो कंसेप्ट है वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आप इसमें कुछ ऐड ऑन करना चाहते हैं, अपना कुछ क्वेरीज हैं, तो आप मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।